कि असलाम अलेकम इससे पहले यह लेडिस कोड़ का कटिंग दिखाया था लॉंग कोड़ का अब उसका आस्तिन कटकर पेटिंग करके दिखा रहा हूं अब जैस्तिन करती उस तरह ने रहेंगी इसका कुछ अलग रहेंगी तो मैंने दो पल्ला कप्डा को बैठा लिये हूं तो सीधा एक मार्ग लगाएं यहां पर एक मार्ग है यहां पर सीधा लगाएं सारे 22 इंच अस्तिन का लेंद है तो हम यहां 20 सेंटर से सारे 22 इंच पर मार्ग लगाएंगे और दो इंची ज्यादा लगाएंगे कि लेंद कम ज्यादा हो तो बाद में सहीं कर सकते हैं 36 इंची चेस्ट है 36 का 14 इंचा 9 इंच आती है इसमें हम आदा इंच कम करेंगे सारे 8 इंच पकड़ करेंगे कि लेडिस का हैंज आस्तिन पतला रहती है तो हम सारे 8 पे सीधा मार्ग लगा लेंगे अब एक पॉनी दो इंच पे मार्ग लाएंगे एक सारे पांच इंच पे मार्ग लाएंगे एक मार्ग लगाएंगे एक आदा इंच पे सीधा मार्ग लगाएंगे अब बीच का मार्ग लगाएंगे जहले सारे 8 तो सावा चाहते मार्ग लाएंगे अब इसका जो सावा चाहर है इसका अधर लगाएंगे सावा दो इधर भी लाएंगे सावा दो सावा चाहर दो सावा दो ने रहेगी दो इंच एक पॉइंट रहेगी दो इंच एक पॉइंट और यहां पर अधा इंच लाएंगे और यहां पर यह नीचे का मोड़ी है दो इंच पर मार्क लगाएंगे दो इंच पर मोड़ी है सारे नो इंच सारे नो इंच का आधा याने पांच में एक पॉइंट का यहां पर लगा लेंगे दो पॉइंट आगे लगाएंगे अभी सेव इसकेल है यहां से लेके यहां तक हम सीधा मार्क लगाएंगे उसके बाद यहां पर लगाएंगे तोन इंच पर एक इंच यहां अब यहां से यह जो मार्क लगाएंगे यहां से इसको यह मार्क कर बोलाएंगे यहां में पर इंच देंगे यहां परड़ेंगे मैं बुक्राइंगे कि यहां से यहां तक हम सीधा मर्क लाएंगे यह अलका से मिलाएंगे अब यहां से क्रोस कर लेंगे अब यहां से थोड़ा उपर ले लेंगे लो पॉइंट उपर ले लेंगे अब इसको हम यहां से कट कर लेंगे करेंगे अब दूसरा पला हम इसी को बैठाएंगे कट करेंगे सबसे पहले हम इधर कट करेंगे इसको इस तरह बैठा दिये अब यहां पर दो इंच का मार्क लाएंगे अब दो इंच दो इंच यहां पे भी दो इंच और यहां पे भी दो इंच आज इस तरह इसका मार्क उठा लेंगे कर दो इसका मार्क लाएंगे अब यह इसके हैं से मार्क को सही कर लेंगे अब इसको हूं पाल अब अब आए इसको आए मैं इसको आए इसको आए इन आए लेकम कि अग्वार श्राइम आठेच हो जाएगे यहां पर देखेंगे कितना रही है सारे 6 इंच आ रही है तो यह सई है और यह वार यह बुलाई भ़ी नाप करके देख लेंगे बौडी में कितना बुलाई आ रही है इसमें कितना बुलाई आ रही है उससे यह बेर इंच 2 इंच ज़ादा रहेगी तो यहां पर रिंकल देंगे आज दिन में रिंकल रहेगी तो यह मूंडा उट के दिखेगा ठीक है वीडियो अच्छी लेगे लाइक करें चैनल पहली बारा सब्सक्राइब करें कोई भी सवाल है कॉमेंट करके में बताएं कि और इसके बाद का उसका स्टीफ करना दिखाऊंगे स्ट्रेचिंग अबुरा कम्प्लीट दिखाऊंगे वह सकता काफी पार्ट हो जाया है विए पूरा कम्पलीट बारिक से दिखाऊंगे